और आईए आपको सीधा लिए चलते हैं जो आप प्रियाग राज में पीम नरिंद्र मुदी अपना संबूदन दे रहे हैं और यहां उपस्तित यूपी के सामर्थे को बढ़ाने वाले यहां के सामर्थे की प्रतीक मेरी माताएं और बैने आप सब को मेरा सादर प्रणाम मा गंगा यमना सरस्वती के पावन तट्पे बसा प्रियाग राज के धर्ती के हमसीज जुकाय के प्रणाम करत है यूदरा है जहां धर्म ग्यान और न्यायक की त्रिवेणी बहत तिल्थन के तिरत प्राज राज में आई के हमेशन ही एक अलगेई पवित्रता और उर्जा का एसाद होता है पिछले वर्ष फरवरी में हम कुम्भमा ये पवित्रत धर्ती पर आवा रहें सब संगम में डुपकी लगाएके अलोकिक आनंद के अनुभव फरात्त किये रहें तिरत राज प्रया की ऐसी पावन भूमी को मैं हाज जोड़कर प्रणाम करता हूं आज हिंदी साहित्य जगत के सर्वमान्य आचार्य महवीर प्रसाद विवेदी जी की पुन्यतित्य भी है प्रयाग राज से साहित्य की जो सरस्वती बही दुवेदी जी लंबे समय तक उसके संपादक भी रहें मैं उन्हें अपनी सर्दानली अत्वित करता हूं माता और बेहनों प्रयाग राज हजारों सालों से हमारी मात्रु शक्ति की पती मा गंगा यमना सरस्वती के संगम की धर्ती रही है आज ये तिर्शन अगरी नारी शक्ति के इतने अद्वुत संगम की भी साख्षी बनी है ये हम सभी का सवभाग्य है कि आप सभी हमें अपना स्नेह देने अपना आशिरवाद देने आई है माताओ बेनों मैं हाँ मंच पर आने से पहले मैंने बैंकिंग सख्षियों से स्वसहायता समूक से जुड़ी बेहनों से और कन्या सुमंगला योजना की लाभारती बेटियों से बात की ऐसे ऐसे भाव ऐसी ऐसी आत्म विश्वात से भरी बाते माताओ बेनों हमारे यहाँ एक कहावत है प्रत्तक्षे किम प्रमानम यानि जो प्रत्तक्षे है जो सामने है उसे साबित करने के लिए कोई प्रमान की जरुवत नहीं पड़ती यूपी में विकास के लिए महिलाओं के ससक्ति करन के लिए जो काम हुआ है वो पूरा देश देख रहा है अब यहाँ मुझे मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की एक लाग से जादा लाबारती बेटियों के खातों में करोड़ों रुपिये ट्रांसपर करने का सौपाय की बिला यह योजना गाउं गरीब के लिए बेटियों के लिए बरोसे का बहुत बड़ा माद्यम बढ़ रही है यूपि ने बैंग सठी किया जो अभियान शुरू किया है वो महिलाओं की रोजगार के अवसरों के साथ ही उनके जीवन में भी बड़े बड़लाव ला रही सरकार से अलग-अलग योजनाओं का जो पैसा सीधे डारेक बेनिफिट ट्रांसपर डिबीटी के जरिए खाते में आता है ये पैसा निकालने अब बैंक नहीं जाना पड़ता बैंक सखी की मदद से ये पैसा गाओं में गर पर ही मिल जा जा करता है यानि बैंक सखी बैंक को गाओं तक लेकर आ गई है और जो लोग सोट रहे होंगे कि ये तो छोटा सा काम है उन्हें मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि बैंक सख्यों का काम कितना बड़ा है यूपी सरकार ने इन बैंक सख्यों के उपर ऐसे करीब 75,000 करोड के लेंदेन की जिम्मेदारी सोपी है 75,000 करोड रुपिय का कारोबार ये गाओं में रहने वेली मेरी बेहने मेरी बेटिया कर रही है जितना लेंदेन गाओं में होगा उतनी ही उनकी आमद्नी भी होगी इन मेंसे ज़्यादा तर बैंक सख्या वो बहने हैं कुछ समय पहले तक जिनके खुद के बैंक के खाते भी नहीं थे लेकिन आज इन महिलाओं के हाथों में बैंकिंग की डिजिटल बैंकिंग की ताकत आ गई है इसलिए देख रहा है कि यूपी में कैसे काम हो रहा है और तभी तो मैं कहता हूँ प्रत्यक्षे किम प्रमानम माताओ बैंओ यूपी ने टेक होम राशन जच्चा बच्चा को दिये जाने वाले पोशन को तैयार करने की जिम्मेदारी भी महिलाओं के हाथों में सौपी है ये पोशन वाला राशन और आहार अब सेल्फ हेल्फ ग्रूप में साथ मिलकर महिलाओं खुद बनाएगी ये भी बहुत बड़ा काम है सालाना हजारो करोड रुपिय का काम है जिन दोसो दो पुष्टा हार उत्पादन यूनिस का आज सलान्यास हुआ है उनसे सेल्फ हेल्फ ग्रूप की महिलाओं की आबद भी होगी और गाउं के किसानों का भी बहुत बड़ा लाब होगा गाउं की महिलाओं अपनी फ्यक्टरी में पुष्टा हार बनाने के लिए फसल अनाज गाउं से ही तो खरिदने वाली है यही तो ससक्तिकरन के वो प्रयास है जिनोंने यूपी की महिलाओं का जीवन बदलना शुरू कर दिया सरकार अलग अलग सेक्टर्स में स्वयम सहायता समों को जो सहायता दे रही है इसकी एक किस्ट के तोर पर आज मुझे एक हजार करोड रुपिये ट्रांसपर करने का सौभागे मिला है यूपी के विकास की धारा अब किसी के रोकने से रुकने वाली नहीं है उत्तर पदेश की महलाओं ने माता बेहनों बेटियों ने ठान लिया है अब वो पहले की सरकारों वाला दोर वापस नहीं आने देगी डबल इंजिन की सरकार ने यूपी की महलाओं को जो सुरक्षा दी है जो सम्मान दिया है उनकी गरिमा बढ़ाई है वो अभुत्पुर्वा है भाई और बेहनों माता ओ बेहनों बेटियों उनका जीवन पीडियों को प्रभावित करने वाला पीडियों का निर्मान करने वाला जीवन होता है एक बेटी का सामर्थ है उसकी सिक्षा उसका कौसल सिर्फ परिवार ही नहीं समाज की राष्ट की दीशा तै करती है इसलिए 2014 में जब हमने माँ भारती के बड़े सपनों बड़ी आकांशाओं को साकार करने का बीड़ा उठाया तो सबसे पहले देश की बेटी की विश्वास को नई उर्जा देने का प्रयाश शुरू किया इसलिए हमने बेटी के जन्म से लेकर जीवन के चक्र में हर अवस्था में महिलाओं को ससक्त करने के लिए योजनाय बनाई अभियान चलाए साथियों बेटिया कोख में ही ना मरी जाए वो जन्म ने इसके लिए हमने बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ अभियान के माद्यम से समाज की चेतना को जगाने का प्रयास किया जो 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 ऑड़िया झाल